जिस तरह रात का डिनर ज़रूरी होता है, उसी तरह night skin care routine भी ज़रूरी होता है। अगर आप night skin care routine follow नहीं करते हैं तो आपको बहुत सारा स्किन प्रॉब्लम हो सकता है। Skin care routine में सबसे पहले स्टेप होता है फेस वॉश करना। तो फेस क्लीन करने के लिए मैं यहाँ पर होममेड फेस वॉश का यूज कर रही हूँ। अगर आपको इस फेस वॉश के बारे में जानना है तो मेरे चैनल पर वीडियो है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर सकते हैं। मैं इसी फेस वॉश से रात को अपने फेस को क्लीन करती हूँ। मार्केट के फेस वॉश की जगह इसी को यूज करती हूँ फेस को क्लीन करने के लिए। उसके बाद मैं ले रही हूँ एक टमाटर। आप लोग वीडियो पर बने रहिए, वीडियो पूरा देखा करिए। तो टमाटर का पूरा जूस मैं इसमें डाल दूंगी, जो ये फेस वॉश वाला पाउडर है इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर दूंगी। लेकिन ये थोड़ा सा ड्राई है तो इसमें मैं क्या यूज करूंगी आप लोग देखते रहिए। तो इसमें मैं पानी का यूज कर रही हूँ। एक से दो चम्मच पानी डालकर अच्छे से स्पून की सहायता से मिक्स कर लूँगी। अच्छे से स्पून की सहायता से मिक्स कर लेना है। जितना आपको लगे कि मतलब पानी की ज़रूरत है उतना डालकर मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद इससे आपको फेस को क्लीन करना है। तो चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ। तो जो पेस्ट बना करके रखी थी उसे मैं अपने पूरे फेस पे अच्छे से लगा लूँगी। ठीक है, मैं मार्केट के फेस वॉश के जगह इसी को यूज करती हूँ नाइट में। नाइट में मैं मार्केट का फेस वॉश नहीं यूज करती हूँ। और मैं आप लोग से बोलती भी हूँ कि जितना हो सके केमिकल से आप लोग दूरी बनाइए, कुछ नहीं होगा, आप लोग का फेस ख़राब हो जाएगा। अगर आप होम रेमेडी यूज करते हैं तो आपको लॉन्ग टाइम तक रिजल्ट मिलेगा। मार्केट का यूज कर रहे हैं तो आपका फेस बहुत जल्द ख़राब हो जाएगा। इस फेस वॉश को मैं बना कर रख ली हूँ और इसे रेगुलर मैं नाइट में यूज करती हूँ। पूरे फेस पे अच्छे से पेस्ट लगाकर मसाज करती हूँ। जिस तरीके से फेस वॉश करते हैं आप लोग उसी तरीके से करना है। फेस पे लगा लेना है, लगाकर दो से तीन मिनट हल्के हाथ से मसाज करना है। मसाज करेंगे तो जो आपके स्किन पे धूल मिट्टी है आसानी से निकल जाएगा। अगर आप इस फेस वॉश को एक बार यूज करेंगे तो भूल नहीं पाएंगे। तो इसलिए मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी हूँ, आप लोग जाकर चेक कर सकते हैं और घर पे इसे बना सकते हैं। फेस को साफ एवं चमकदार बनाने के लिए रात का समय काफ़ी अहम होता है, क्योंकि रात में सोते हुए स्किन खुद को रिपेयर करती है। तो अगर आप सही तरीके से night skin care routine follow करते हैं तो आपके स्किन पे कोई प्रॉब्लम होगा ही नहीं। अगर आप 40 के भी हो जाएंगे, 50 के भी हो जाएंगे, तब भी आपको देखकर कोई आपकी उम्र का पता नहीं लगा पाएगा। हर कोई चाहता है वो खूबसूरत दिखे, चाहे वो लेडीज हो या जेंट्स हो। सभी चाहते हैं कि उनके फेस पे हमेशा ग्लो बना रहे, उनको देखकर कोई उम्र का पता ना लगा पाए। लेकिन आजकल बिजी लाइफ स्टाइल के चक्कर में किसी के पास टाइम नहीं है कि वो अपने फेस के लिए कुछ कर पाए।
तो पूरे फेस पे मेरे मसाज हो गया है दो तीन मिनट। अब मैं अपने फेस को धुल करके आप लोग से मिलती हूँ। फेस को धुल कर मैं आ गई हूँ। अब आगे का स्टेप मैं बताती हूँ। सिर्फ फेस क्लीन करना ही मेरा night skin care routine नहीं है। फेस क्लीन करने के बाद मैं अपने फेस पे एलोवेरा जेल लगाती हूँ। जो प्लांट वाला एलोवेरा होता है उसको मैं किस तरीके से लगाती हूँ, उसमें क्या मिलाकर लगाती हूँ, तो आप लोग को अगर जानना हो तो वीडियो पर आप लोग बने रहिएगा। अगर आपको एलोवेरा को यूज करके अपने फेस को निखारना है तो आप लोग बने रहिए कि इसमें मैं क्या मिलाकर यूज करती हूँ। तो जो ऊपर का छिलका था उसे हटा देना है। हटाने के बाद चक्कू की सहायता से हल्के हल्के जो अंदर का जेल था उसको सॉफ्ट कर लेना है। जिस तरीके से मैं कर रही हूँ इस तरीके से करने से आपके फेस पे आसानी से लगेगा और आपके स्किन के अंदर भी जाएगा। इतना सारा जेल है कि इधर से निकल रहा है। तो मैं इसमें यूज कर रही हूँ चार से पाँच बूंद लेमन। अगर आपके स्किन को लेमन ना सूट करता हो तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है, आप लेमन को स्किप कर सकते हैं। लेकिन कोशिश करिए आप लोग कि जितना हो सके जो प्लांट वाला एलोवेरा होता है उसको यूज करना है। मेरे पास बहुत ऐसा कमेंट आता है कि जो प्लांट वाला एलोवेरा होता है मेरे स्किन को नहीं सूट करता है। तो आप लोग गलत तरीके से यूज करते हैं तो सूट कहाँ से करेगा, आपके फेस पे दाना निकलेगा ही, आपके फेस पे खुजली होगी। तो प्लांट वाला एलोवेरा यूज करने का सही तरीका क्या है? जो प्लांट वाला एलोवेरा है उसको काट कर आधा घंटा पहले आपको रख देना है, ठीक है। कैसे रखना है कि जो कट वाला भाग है उसको नीचे कर देना है। उसको आधा घंटा जब आप लोग रखेंगे तो उसके अंदर येलो कलर का जेल होता है जो स्किन और हेयर के लिए बहुत ही हानिकारक होता है, तो उसको निकालना है। तो जब आप आधा घंटा काट कर उसे रख देंगे तो अंदर का जो येलो पदार्थ होता है वो आसानी से निकल जाएगा। इस तरीके से आप लोग यूज करके देखिए, आपके स्किन को एलोवेरा सूट करेगा। तो एक बार आप ट्राई करके भी देख सकते हैं इस तरीके से प्लांट वाला एलोवेरा। तो एलोवेरा लेकर मैं पूरे फेस पे मसाज कर रही हूँ। मसाज करने के बाद मैं कितने मिनट इसे रखती हूँ, जैसे कि आप सभी को पता होता है कि रात का डिनर जब हो जाता है तो किचन में बहुत सारा काम होता है, जैसे कि बर्तन धुलना, किचन साफ करना, ये सब बहुत सारा काम होता है। तो मैं क्या करती हूँ कि अपने फेस को क्लीन कर लेती हूँ। फेस को क्लीन करने के बाद एलोवेरा अपने फेस पे लगाकर दो से तीन मिनट मसाज करती हूँ। मसाज करने के बाद मैं ऐसे इसे छोड़ देती हूँ, ठीक है। ऐसे छोड़ने के बाद मेरे किचन में जितना काम होता है मैं कर लेती हूँ। मेरे फेस पे एलोवेरा लगा रहता है। ऐसा नहीं है कि आप अपने फेस पे कुछ लगाए हैं तो आपको बैठना है, काम बिल्कुल नहीं रोकना है, आपको काम भी करना है और अपना skin care routine भी करना है। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप अपने फेस पे कुछ लगा लिए तो आपको बैठना है, ऐसा नहीं है। तो मैं इस तरीके से पूरे फेस पे एलोवेरा लगा लेती हूँ। एलोवेरा लगाकर मैं अपने किचन का पूरा काम कर लेती हूँ। आधा घंटा लगता है किचन का काम करने में, आधा घंटा मेरे फेस पे एलोवेरा लगा रहता है।
इतना किसी के पास टाइम नहीं है कि वो आधा घंटा एक घंटा अपने स्किन के लिए निकाले। हाँ, मैं बोलती हूँ कि आप रोज़ अपने स्किन के लिए 10 से 15 मिनट टाइम दीजिए, लेकिन आधा घंटा एक घंटा किसी के पास टाइम नहीं होता है। तो इस तरीके से आप कोई भी फेस पैक हुआ, कुछ भी फेस पे लगाकर अपना काम भी करते रहिए और आपके फेस पे निखार भी आएगा नेचुरल तरीके से। एलोवेरा आपके स्किन को मॉइस्चराइज करता है, इसमें एंटी एजिंग गुण भी होता है जो चेहरे से झुर्रियाँ को हटाने में मदद करता है। अगर आप एलोवेरा का यूज करते हैं तो आपको लंबे समय तक झुर्रियाँ का सामना नहीं करना पड़ेगा। मेरा सीक्रेट तरीका है, अगर आप इस तरीके से अपना skin care routine करेंगे तो आपको काम भी नहीं रोकना पड़ेगा, आपका काम भी होगा और आपका skin care routine भी फॉलो होगा सही तरीके से। एलोवेरा जेल रोजाना लगाने से आपकी त्वचा हमेशा जवान और खूबसूरत बनी रहेगी। अगर आपको अपने स्किन को जवां और हेल्दी बनाना है तो आपको हेल्दी डाइट लेना है, भरपूर मात्रा में पानी पीना है, हरी पत्तेदार सब्जियां लेना है। आपको अपने फेस को मसाज करना बहुत ज़रूरी होता है। मसाज करेंगे तो ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, आपके फेस पे निखार आएगा, आपका फेस हमेशा टाइट बना रहेगा। तो मसाज करना बहुत ज़रूरी होता है। हैंकी को भिगो लेना है, भिगोने के बाद पूरे फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है। अगर आप डायरेक्ट इस तरीके से धुलेंगे तो एलोवेरा थोड़ा सा चिपचिपा होता है तो वो नहीं निकलेगा। फेस धुल करके मैं आ गई हूँ और मेरा skin care routine अभी यहीं पे ख़त्म नहीं होता है। मैं अपने फेस को टैपिंग करके सुखा ली हूँ। उसके बाद मैं अपने फेस पे लगाती हूँ विटामिन सी क्रीम। अगर आपको इस क्रीम के बारे में जानना है तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर सकते हैं और इस क्रीम को घर पे बना सकते हैं। आजकल ये मेरा फेवरेट क्रीम हो गया है, मैं रोज़ नाइट में इसे यूज करती हूँ। एक बार बनाई थी, पूरा ख़त्म हो गया था, फिर मैं दोबारा बनाई हूँ। इतना मुझे पसंद आ गया है कि रोज़ नाइट में मैं इसे यूज कर रही हूँ। स्किन पे लगाने के बाद ड्राई भी हो जाता है, पता नहीं चलता है कि स्किन पे कुछ लगा है। तो अगर आप लोग इस क्रीम के बारे में जानना चाहते हैं, इस क्रीम को घर पे बनाना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग उस वीडियो को देखकर इस क्रीम को बना सकते हैं। मैं अपने पूरे फेस पे लगा ली हूँ। अगर आप लोग को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।